हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे जो हम Crop Growth Index की जो हमने स्टडी की थी, crop growth rate CGR, relative growth rate RGR, net assimilation rate NAR and leaf area ratio LAR। उसी के कंटिन्यूशन में आज हम जो डिस्कस करेंगे वो है Leaf Area Index. ये बहुत इंपॉर्टेंट इंडेक्स है Crop Growth को डिटरमाइन करने के लिए। जनरली इसकी कैलकुलेशंस हम जो है थीसिस में, रिसर्च में हम करते हैं, या किसी क्रॉप की हमें परफॉर्मेंस देखनी होती है कि leaf area किस तरह से घट बढ़ रहा है या विद द टाइम कैसे इसमें चेंज आता है, इसके लिए हम Leaf Area Index की स्टडी करते हैं। तो देखिए, leaf area बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जो ये डिसाइड करता है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस leaf area में होता है, डेफिनेटली जितना leaf area ज़्यादा होगा उतना फोटोसिंथेसिस होगा, और जितना फोटोसिंथेसिस होगा उतना ही ड्राई मैटर प्रोडक्शन होगा और लाइकली यील्ड क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो leaf area का बहुत डायरेक्टली लिंकेज है फोटोसिंथेसिस से और ड्राई मैटर प्रोडक्शन से। लेकिन leaf area पर प्लांट जो है एक अच्छा इंडिकेटर नहीं हो सकता फोटोसिंथेसिस के लिए। पर प्लांट प्रोडक्टिविटी तो leaf area ज़्यादा होने से हो सकती है कि किसी प्लांट में leaf area ज़्यादा है तो उसमें फोटोसिंथेसिस ज़्यादा होगी और उस प्लांट की प्रोडक्टिविटी या उस प्लांट की जो ग्रेन यील्ड है या कोई दूसरी यील्ड है वो ज़्यादा होगी। लेकिन जब हम स्टडी करते हैं क्रॉप की, और क्रॉप में क्या होते हैं, प्लांट्स होते हैं पर यूनिट एरिया, तो पर यूनिट एरिया में कितना leaf area है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है rather than leaf area per plant. मान लीजिए दो प्लांट हैं कि एक प्लांट इधर है और एक प्लांट यहाँ है, तो ऐसे केस में क्या होगा कि इन हो सकता है कि इनका leaf area पर प्लांट बहुत ज़्यादा हो, लेकिन इनकी स्पेसिंग बहुत ज़्यादा है, इस कारण से जो ये एरिया है ये यूटिलाइज नहीं हुआ है। तो जब हम पर यूनिट एरिया में यील्ड निकालेंगे तो पर प्लांट की यील्ड तो ज़्यादा आएगी, लेकिन इस पूरे एरिया की यील्ड कम रहेगी। तो हमारा जो एम्फेसिस रहता है agriculture में, agronomy में, वो पर यूनिट एरिया है कि एक एकड़ में कितनी यील्ड आई या एक बीघा में कितनी आई या एक हेक्टर में कितनी यील्ड आई। तो इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, प्लांट्स को और पास लाना पड़ेगा। तो इसका मतलब कि स्पेसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और किसी भी क्रॉप की स्पेसिंग डिसाइड होती है कि उसका कैनोपी स्ट्रक्चर कैसा है। तो leaf area per plant important नहीं है, leaf area per unit area बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यही leaf area per unit area को ही हम Leaf Area Index कहते हैं, Leaf Area Index. तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि LAI क्या है। तो जो LAI है, हम ये देखते हैं कि leaf area हम पर यूनिट एरिया निकालते हैं और उस एरिया में हम देखते हैं कि कितना leaf area है। तो जो LAI हम कैलकुलेट करते हैं LAI, तो हम ये देखते हैं कि leaf area पर प्लांट कितना है, leaf area पर प्लांट जनरली इसको स्क्वायर सेंटीमीटर लेते हैं, डिवाइडेड बाई जो स्पेसिंग है प्लांट की, एक प्लांट को जो स्पेसिंग मिली है उसको हम देखते हैं, स्पेसिंग पर प्लांट, इसको भी हम स्क्वायर सेंटीमीटर में निकालते हैं। तो अब हमें ये देखना पड़ेगा कि भाई एक प्लांट में कितना leaf area आ रहा है और एक प्लांट के लिए कितना एरिया अवेलेबल है, उन दोनों का जो रेशियो होगा वो होगा Leaf Area Index. तो इस तरह से जो Leaf Area Index है ये होता है leaf area पर leaf area per unit area. तो ये LAI बहुत इंपॉर्टेंट है और इसकी कोई यूनिट नहीं होती। देखिए ये स्क्वायर सेंटीमीटर में ये स्क्वायर सेंटीमीटर में दोनों कट जाएंगे तो नो यूनिट, इसकी कोई यूनिट नहीं होती है। और जो इसकी वैल्यू रेंज करती है वो जीरो टू वन करती है। तो मिनिमम LAI ज़ीरो हो सकती है, जीरो तभी होगी जब leaf area जीरो हो, और सॉरी ये जीरो टू वन नहीं, इसकी लिमिट जो है LAI की अ, अगर एरिया के बराबर है तो, तो वन होगी और इसकी यूनिट बहुत ज़्यादा जा सकती है। अब ये कितनी ज़्यादा जा सकती है ये डिपेंड करता है क्रॉप का स्ट्रक्चर पे, क्रॉप कैनोपी पे। तो इन जनरल जो ऑप्टिमम LAI होती है, जो ऑप्टिमम वैल्यू है वो थ्री टू फोर होती है और फाइव टू फाइव भी हो सकती है, सिक्स भी हो सकती है, लेकिन ऑप्टिमम LAI थ्री टू फोर होती है। अब इसको हम ऑप्टिमम क्यों कह रहे हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। हम मैक्सिमम वैल्यू क्यों नहीं ले रहे LAI की, कि हम leaf area पर प्लांट बढ़ाते जाएं और स्पेसिंग तो पर प्लांट उतनी ही है और हम leaf area पर प्लांट बढ़ाते जाएं तो LAI की वैल्यू क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो हमारा जो एम्फेसिस होता है वो मैक्सिमम पे नहीं होता है, ऑप्टिमम पे होता है। उसका रीज़न ये है कि मान लीजिए कि ये हमने leaf area पर प्लांट बढ़ाते जा रहे हैं, तो उससे क्या होगा कि ये जैसे जैसे leaf area बढ़ता जाएगा तो जो नीचे वाली लीफ हैं इन पे सोलर रेडिएशन नहीं पहुंचेगा। तो जब सोलर रेडिएशन नहीं पहुंचेगा तो इन लीव्स में क्या होगा, फोटोसिंथेसिस तो होगी आ, लेकिन बहुत कम होगी और रेस्पिरेशन रेट क्या होगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और ऊपर की लीव्स में क्या रहेगा, फोटोसिंथेसिस हो रही है और रेस्पिरेशन भी हो रहा है, तो यहाँ ये फोटोसिंथेसिस का रेट रेस्पिरेशन से ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ रेस्पिरेशन फोटोसिंथेसिस से ज़्यादा हो रहा है लोअर लीव्स में, और ऊपर क्या है, फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन से ज़्यादा है। तो एक तरह से जो फोटोसिंथेट्स ऊपर बन रहे हैं वो लीव्स नीचे वाली लीव्स के हैं उनको यूटिलाइज कर रही हैं, तो पर प्लांट प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो लोअर लीव्स एक तरह से पैरासिटिक लीव्स हो जाती हैं जो फोटोसिंथेसिस में कंट्रीब्यूट नहीं करती हैं। तो जैसे जैसे leaf area बढ़ेगा डेफिनेटली क्या होगा, ऊपर से जो सोलर रेडिएशन आ रहा है आ, ये सोलर रेडिएशन का इंटरसेप्शन नीचे वाली लीफ से बहुत कम होता जाएगा और इस तरह से क्या होगा, ड्राई मैटर प्रोडक्शन कम होगा। तो इसका मतलब कि बहुत ज़्यादा leaf area आ, क्या करेगा, यील्ड को कम करेगा। तो बहुत ज़्यादा LAI नहीं होनी चाहिए, ऑप्टिमम होनी चाहिए। अगर LAI कम है, ऑप्टिमम से कम है, तो उस केस में क्या होगा कि मान लीजिए कि ये लीव्स यहीं तक हैं और ये एरिया यूटिलाइज नहीं हो पाएगा फिर, क्योंकि इस एरिया में सनलाइट आ रही है तो और ये सनलाइट यूटिलाइज नहीं हो पा रही है, वेस्टेज हो जा रही है। तो अगर leaf area LAI optimum से कम है तो सोलर रेडिएशन का फुली यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता है, फुली इंटरसेप्ट नहीं हो पाता है। और अगर leaf area index ऑप्टिमम से ज़्यादा है तो लीव्स क्या हो जाती हैं, पैरासिटिक हो जाती हैं, लीव्स की फुल एफिशिएंसी यूटिलाइज नहीं हो पाती। और फोटोसिंथेटिक्स का एक बहुत बड़ा जो पार्ट है वो किसमें यूज होता है, रेस्पिरेशन में हो जाता है। तो इसलिए LAI क्या होनी चाहिए, ऑप्टिमम होनी चाहिए। तो आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि LAI हम कैसे निकालते हैं, leaf area निकालते हैं पर प्लांट और उस प्लांट को कितना एरिया अवेलेबल है उससे हम डिवाइड करते हैं। तो leaf area index हमारा leaf area per unit area है। तो इसको याद रखिए, किसी एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं leaf area per unit area. और इसकी जो वैल्यू है LAI की ज़ीरो से स्टार्ट होके कुछ भी हो सकती है, फाइव सिक्स सेवन तक जा सकती है। जनरली सेवन से ज़्यादा नहीं जाती है, एट तक ही जाती है सीरियल क्रॉप्स में, एट भी बड़ी मुश्किल से जाती है और जनरली फाइव टू सिक्स पहुंच जाती है, लेकिन optimum L A I three to four रहती है। तो ये मैंने आपको बताया कि LAI की क्या इंपॉर्टेंस है। अब ये leaf area पर प्लांट हम मेज़र कैसे करते हैं? देखिए, leaf area पर प्लांट को हम दो तीन तरीके से मेज़र कर सकते हैं कि एक हमने प्लांट लिया, उसे निकाल लिया, उसमें कितनी लीव्स हैं वो निकाल ली हमने। मान लीजिए उसमें बारह लीव्स आई, तो हम रैंडमली क्या करेंगे, तीन या चार लीव्स को सेलेक्ट कर लेंगे, चार पांच लीव्स को। तो उनको तो हम ग्राफ पेपर पे या तो स्केच बना के देख लें, तो ग्राफ पेपर से हम निकाल सकते हैं। या दूसरा तरीका हो सकता है कि अगर वो नैरो लीव्स हैं, इस तरह की लीव्स हैं, एलोंगेटेड नैरो टाइप की हैं, जैसे मेज शुगर केन की है या वीट की है, तो हम इसकी लेंथ ले लें और विथ ले लें। लेंथ और विथ लेके इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें तो ये तो रेक्टेंगल का एरिया निकलेगा। उसके बाद इसको एक कन्वर्जन फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट रेक्टेंगुलर नहीं है। तो लेंथ को मल्टीप्लाई कर देते हैं विथ से और फिर एक हम करेक्शन फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये जो करेक्शन फैक्टर है अलग अलग क्रॉप के लिए वो अलग अलग होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मेज के लिए जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, शुगर केन के लिए जीरो पॉइंट सिक्स फाइव है। तो दो तरीके ये हैं। तीसरा तरीका ये हो सकता है कि हम पे अगर leaf area मीटर है तो leaf area मीटर से भी हम leaf area को मेजर कर सकते हैं। तो ये तरीका हुआ leaf area पर प्लांट का। अब स्पेसिंग पर प्लांट हम कैसे निकालते हैं? देखिए कि इसमें दो तीन तरीके हैं कि अगर मेज क्रॉप है जिसमें डेफिनेट रो टू रो और प्लांट टू प्लांट स्पेसिंग होती है, कॉटन है जिसमें definite plant to plant spacing होती है, तो उस केस में तो हमें प्लांटिंग ज्योमेट्री पता रहती है कि इसकी स्पेसिंग क्या है। फॉर एग्जांपल मेज है और मेज की स्पेसिंग 60 सेंटीमीटर इंटू 25 सेंटीमीटर है। मतलब रो हम किस पे बनाते हैं, 60 60 सेंटीमीटर पे रो बनाते हैं, 60 सेंटीमीटर पे रो बनाई और 25 और हर रो में 25 सेंटीमीटर पे हमने सीड की सोइंग करी, तो ये 25 सेंटीमीटर हुआ और ये भी 25 सेंटीमीटर हुआ। तो एक प्लांट को जो अवेलेबल एरिया होगा, पर प्लांट जो अवेलेबल एरिया होगा वो 60 इंटू ट्वेंटी फाइव, तो मतलब ये 1500 स्क्वायर सेंटीमीटर होगा। इसी तरह से उस प्लांट की हम लीफ को निकाल करके leaf area निकाल लेंगे और leaf area से डिवाइड कर देंगे। लेकिन जो कंटिन्यूस बोई जाती है क्रॉप, जैसे वीट है या पी है जिसमें डेफिनेट स्पेसिंग नहीं है, तो इसमें हम जैसे 20 सेंटीमीटर 20 सेंटीमीटर पर हमने सोइंग करी मान लीजिए क्रॉप की, तो वीट को जनरली हम ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव पे करते हैं, ट्वेंटी, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव पर। मान लीजिए 20 सेंटीमीटर पे ये रो स्पेसिंग है, 20 सेंटीमीटर। तो इसमें क्या है कि देखिए लगातार इसमें सीडिंग की जाती है, तो यहाँ भी प्लांट होंगे, यहाँ भी प्लांट होंगे, सब पूरे स्पेस पे प्लांट ही प्लांट होंगे, तो यहाँ भी प्लांट होंगे। यहाँ देखिए definite plant to plant spacing नहीं है, तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं कि कोई एक मीटर या 50 सेंटीमीटर का एरिया सेलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए कि इसमें हमने एक मीटर एरिया सेलेक्ट कर लिया, तो अब उसको एक एरिया मीटर में जितने भी लीव्स हैं उनको अलग कर लिया जाता है और उनका leaf area निकाल लिया जाता है। तो leaf area जो मैंने तीन तरीके बताए उससे निकाल सकते हैं। अब इसके लिए जो ग्राउंड एरिया होगा या जो प्लांट जो स्पेस है प्लांट्स के लिए, वो क्या होगा, एक मीटर लेंथ है और देखिए 20 सेंटीमीटर विथ है, तो इसकी जो स्पेसिंग होगी 1 मीटर इंटू ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा 1 मीटर इंटू 0.2, इसका मतलब 0.2 स्क्वायर मीटर। तो इसका मतलब कि अगर हम वीट की सैम्पलिंग कर रहे हैं तो उसके लिए एरिया 0.2 होगा, स्क्वायर मीटर होगा। इसी तरह से अगर मान लीजिए हम 50 सेंटीमीटर लेते, मान लीजिए ये जो है हमने 50 सेंटीमीटर की सैम्पलिंग करते, तो ऐसे केस में 50 सेंटीमीटर इंटू 20 सेंटीमीटर तो 1000 स्क्वायर सेंटीमीटर एरिया आ जाता। तो ये तरीका है, इस तरह से हम करते हैं। अगर मान लीजिए शुगर केन क्रॉप होती तो हम शुगर केन में भी देखिए कंटिन्यूस रहते हैं, तो शुगर केन के हम क्या करते हैं, एक मीटर में या दो मीटर में हम देख ले कि कितने स्टॉक हैं, कितने गन्ने लगे हैं और एक स्टॉक में एक प्लांट में कितनी लीव्स हैं, तो उससे हम निकाल सकते हैं ग्राउंड एरिया। तो ये तरीका होता है leaf area निकालने का और ग्राउंड एरिया निकालने का। तो जितनी हमने सैम्पलिंग एरिया लिया है उसको हम किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, रो स्पेसिंग से, तो वो सैम्पलिंग एरिया निकल आता है।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है LAI के लिए। और LAI अगर ज़ीरो है तो इसका मतलब नो लीफ, कोई लीफ ही नहीं है उसके अंदर। और LAI अगर वन है तो इसका मतलब यह है कि अगर हम सारी पत्तियां तोड़ दें प्लांट की और उसको ज़मीन पे बिछा दें तो उसके एक ही लेयर पे जो है पत्तियों की पूरी एक लेयर उस एरिया में आ जाएगी। मान लीजिए ये एरिया है और LAI वन है तो इसके ऊपर अगर हम लीफ को बिछा दें तो ये पूरी जो लीव्स हैं पूरे इस एरिया को ढक लेंगी। अगर LAI टू है तो इसका मतलब कि इस एरिया पे टू लेयर्स आ जाएंगी लीव्स की, पूरा ढक देंगी। अगर LAI थ्री है तो इसका मतलब कि इस पूरे एरिया को लीव्स की लेयर तीन बार पूरी तरह से ढक देंगी। तो ये LAI का हम दूसरी तरह से इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि LAI क्या होती है। और leaf area पर प्लांट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि Leaf Area Index है, क्योंकि वो पर यूनिट एरिया को कंसीडर करता है और यील्ड जो है हमारी पर यूनिट एरिया से डिसाइड से ही एक्युमुलेशन होता है। नो डाउट वो पर प्लांट पे डिपेंड करती है, लेकिन पर प्लांट यील्ड और number of plants per unit area, इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से ही टोटल क्रॉप यील्ड बनती है। इसलिए leaf area per unit area बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसकी कैलकुलेशंस कर लेते हैं कि इसकी क्या कैलकुलेशन कैसे करते हैं इसको। तो कैलकुलेशन के लिए ये mathematical agriculture concept and numerical book है, इसमें सारे growth की स्टडी कर रखी है, न्यूमेरिकल्स हैं इसमें। इसका क्वेश्चन नंबर वन है कि calculate leaf area index of maize crop if spacing is sixty by, ये क्वेश्चन वन है, spacing is sixty centimetre by twenty five centimetre and leaf area per plant, leaf area देखिए ये Leaf Area पर प्लांट दिया है, ये है 400 स्क्वायर सेंटीमीटर। तो ये मेज क्रॉप है और मेज क्रॉप में रो टू रो और प्लांट टू प्लांट बिल्कुल डेफिनेट होती है। तो ऐसे में क्या होगा, LAI क्या होगा, leaf area per plant divided by area per plant. और एरिया पर प्लांट क्या है, एरिया पर प्लांट ये है जो इसकी ज्योमेट्री है, ज्योमेट्री ही एरिया पर प्लांट होती है। तो Leaf Area पर प्लांट कितना हुआ, 400 and it is 60 by 25, दोनों सेंटीमीटर में है तो कोई कन्वर्जन नहीं करना है। तो ये हो जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाएगी 0.267।
तो LAI देखिए वन से कम आ रही है, तो इसका मतलब कि अभी हम उसकी पत्ती तोड़ के पूरी ज़मीन पे बिछा दें तो केवल पॉइंट टू सिक्स एरिया में ही, अ, लीव्स आएंगी, बाकी का एरिया, अ, बिना लीव्स के रह जाएगा। तो ये, अ, ऐसे क्रॉप का एग्जाम्पल है जिसमें बिल्कुल स्पेसिंग फिक्स्ड है। दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं वीट का। अ, वीट क्रॉप में कि row spacing of wheat crop, row spacing is 20 centimetre and in 50 centimetre row length, 50 centimetre row length leaf area of plant is 400. Leaf area of plant is 400 square centimetre. यहाँ देखिए कि जो 50 सेंटीमीटर रो लेंथ सेलेक्ट की गई है, इस तरह से रो रही होंगी इसमें 20-20 सेंटीमीटर पे, इसमें कोई 50 सेंटीमीटर का एरिया सेलेक्ट किया गया ये, और इसमें जो है 400 स्क्वायर सेंटीमीटर जो है leaf area है। कैलकुलेट LAI. तो देखिए LAI क्या होगा, leaf area, leaf area divided by ground area या सैंपल एरिया, ग्राउंड एरिया या सैंपल एरिया। अब इस केस में हम पर प्लांट नहीं लेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारे प्लांट्स होंगे 50 सेंटीमीटर में। तो हम क्या करते हैं, जो सैंपल एरिया है उसको लेके चलते हैं कि सैंपल एरिया में leaf area कितना है। तो यहाँ क्या होगा 400, और ग्राउंड एरिया देखिए क्या हो जाएगा। ग्राउंड एरिया कैसे निकालेंगे हम, ग्राउंड एरिया रो लेंथ, जो सैंपल एरिया है हमारा उसकी लेंथ, और रो लेंथ जो है तो ये हो जाएगा 1000 स्क्वायर सेंटीमीटर। तो इसको 1000 से हम डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा 0.4। तो ये इस, अ, वीट का निकालने का एग्जाम्पल हुआ। एक एग्जाम्पल हम शुगर केन का ले लेते हैं क्योंकि शुगर केन में स्टॉक रहते हैं। शुगर केन, अ, का एग्जाम्पल है, sugar cane was planted at 90 centimetre row length. जो रो लेंथ है वो 90 सेंटीमीटर है, row length 90 centimetre. Leaf area per cane stalk is 800। Leaf area per cane stalk मतलब जो स्टॉक है, केन स्टॉक मतलब जो गन्ना है उसमें जो leaf area है वो 800 स्क्वायर सेंटीमीटर पर स्टॉक है। The number of cane stalk is 18 in 1 metre row length. जो 1 मीटर की अगर रो लेंथ लेते हैं तो उसमें 18 जो है गन्ने हैं। Number of stalk Number of stalk is equal to 18 per metre row length. ये मान लीजिए ये शुगर केन था, 90 सेंटीमीटर पे इसकी स्पेसिंग है, ये 90 सेंटीमीटर पे ये सोइंग की गई है और इसका जो है, अ, 1 मीटर, अ, जो लिया गया है, ये तो रो स्पेसिंग ये हो गई, और जो leaf area, अ, यहाँ पे जो केन लगे हैं ये 1 मीटर, अ, सेलेक्ट किया गया है और इसमें जो है 18 गन्ने हैं, इस तरह से इसमें 18 स्टॉक है और एक स्टॉक पे जो leaf area है वो है एट, एटीन हंड्रेड स्क्वायर सेंटीमीटर। तो हम क्या 1 मीटर में बता सकते हैं कि कितना leaf area होगा? 1 मीटर में कितने स्टॉक हैं? 18, और एक का एरिया कितना है? 800। तो इसका मतलब 1 मीटर में इतना जो है square centimetre area leaf area है। अब लेकिन ये जो एरिया है ये 1 मीटर, ये तो हमारा पता चल गया कि 1 मीटर में इतना leaf area आ गया 18 इंटू, अ, 800। अब इसको हम कैसे निकालेंगे? अब ग्राउंड एरिया क्या होगा? ग्राउंड एरिया जो हमने ये लिया, सैंपल कितना लिया था? ये 1 मीटर लिया था, यहाँ 1 मीटर में 18 स्टॉक थे 1 मीटर, और रो स्पेसिंग कितनी है? 90 सेंटीमीटर। तो इसको हम किस में कन्वर्ट करेंगे? मीटर में। तो 100 इंटू सॉरी सेंटीमीटर कन्वर्ट करेंगे तो हो जाएगा 9000 स्क्वायर सेंटीमीटर। तो इस केस में अब LAI क्या हो जाएगी? LAI is equal to leaf area divided by sample area ground area. तो ये जो है leaf area कितना है? 18 into eight hundred divided by 9000। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये जो आएगा 1.6 आएगा। आप इसको एक बार देख लीजिएगा इसकी वैल्यू क्या आ रही है। तो ये इसका तरीका है। तो मैंने तीन तरह की क्रॉप्स बताई कि जिसमें हमारा पहला, आ, जो है कि बिल्कुल डेफिनेट रो स्पेसिंग है, दूसरे केस में रो लेंथ है जिसमें हमें प्लांट्स नहीं पता है, तीसरे केस में रो लेंथ है और हमें जो है प्लांट्स भी पता है कि 1 मीटर में कितने प्लांट्स हैं। सॉरी, ये तो ये, अ, तीन तरह के हमारे एग्जाम्पल हो सकते हैं जिसको हम कर सकते हैं। तो ये अब आपको समझ में आ गया होगा कि हम किस तरह से LAI की कैलकुलेशन करते हैं और ऑप्टिमम LAI होना क्यों ज़रूरी है। फिर से बता देता हूँ, अगर ऑप्टिमम से ज़्यादा होगा तो इसका मतलब बहुत सारी लीव्स हैं और नीचे की लीव्स में फिर सोलर रेडिएशन पहुंचेगा नहीं और वहाँ फोटोसिंथेसिस बहुत कम होगी, रेस्पिरेशन ज़्यादा होगा, जिससे प्लांट की प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी।
अगर ऑप्टिमम LAI से LAI कम है तो इसका मतलब लीव्स जो है पूरी सरफेस पे नहीं फैली हुई हैं, तो जो सोलर रेडिएशन आ रहा है वो फुली यूटिलाइज नहीं हो रहा है, तो इसलिए ऑप्टिमम LAI होना बहुत ज़रूरी है। तो ये लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह क्या मेथड है, क्या कैलकुलेशन है और क्या उसका फार्मूला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खासतौर से रिसर्च में, जब हम M S C P H D research करते हैं, इनको Growth Index को हम निकालते हैं। तो ये लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। Thank you very much.